हिंद। आइए अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल टर्म्स को जानेंगे। जैसा आप लोगों ने टाइटल में देख लिया, वह सबसे इंपॉर्टेंट पहला टर्म है पार्लियामेंट्री टर्म है, जो कि पार्लियामेंट जब सेशन में होती है या फिर जब भी हम कोई क्वेश्चन आंसर करते हैं पार्लियामेंट से संबंधित, तो उसमें इस टर्म्स का बार बार यूज किया जाता है। वह है quorum और दूसरा है Lame Duck Session से आप क्या समझते हैं। Is that clear? तो quorum एक प्रकार से जो है ना क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। पहला है कि मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स। देखो सदन में लोकसभा हो, ठीक है, या फिर राज्यसभा हो, इनमें है 545 और इनमें है 245, ऐसे 250 या 550 रखा गया, लेकिन अभी तो इतना ही है, ठीक है, मेंबर्स हैं। अब है कि minimum number of members required to be present in the house before it can transact any business. देखो कहने का मतलब है कि कोई भी, कोई भी बिल बनाने, बिल बनाना, कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशन फ्रेम करना, सिर्फ पार्लियामेंट की बात नहीं कर रहा हूं, सिंपल एक गांव स्तर का भी अगर एक पंचायत बैठती है तो पंचायत में कौन-कौन शामिल होते हैं? पहले तो वहां का जो मुखिया होता है, सारे पंच होते हैं, फिर गांव के लोग होते हैं। मतलब कोई भी सभा और समिति के द्वारा जब निर्णय लिया जाता है तो उस सभा और उस समिति, उस सदन में कम से कम इतने तो लोग अवेलेबल रहें, उपस्थित रहें, ताकि वह जो है एक प्रकार से कहा जाए कि हाँ सभा के द्वारा निर्णय लिया गया है। ऐसे सिर्फ दो चार लोग उपस्थित रहेंगे तो कहेगा कि लोग ने अपने ही निर्णय ले लिया, इसमें आम लोगों की कोई राय नहीं है, मतलब जो अदर पीपल हैं उसकी ओपिनियन को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। इसलिए एक प्रकार से जो पार्लियामेंट है वो अपने आप में एक लार्जर समिति है, लार्जर सभा है, लार्जर सदन है भारत का। जैसे ग्रामीण इलाके में क्या होता है, दो चार सौ लोग होते हैं या फिर पचास लोग भी इकट्ठे एक जगह होते हैं, तो कोई एक चीज़ का निर्णय लिया जाता है कि भाई इस चीज़ पे क्या जो है फैसला होना चाहिए। तो पार्लियामेंट का भी काम वही है, कोई चीज़ पे निर्णय लेती है, कोई चीज़ पे नियम बनाती है, मतलब एक प्रकार से सब मिलकर आपस में सभा करते हैं और उसका एक निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। तो उस निष्कर्ष पर पहुंचने के लिए, उस बिल को पारित कराने के लिए यह जरूरी है कि पर्याप्त मात्रा में सदस्यों की संख्या की उपस्थिति हो। तो वही कहा गया है, quorum उसे कहते हैं कि एटलीस्ट इतने तो मेंबर होने चाहिए ताकि सभा में कोई बिल्स, कोई रूल्स रेगुलेशन को पारित किया जाएगा या टेबल किया जाएगा। तो उसमें वन टेंथ रखा गया है। जैसे अगर इसमें 550 मेंबर है, संविधान में बताया गया है, तो इसमें वन टेंथ हो गया 55, और इसमें 245 है तो इसमें 25, मतलब इसमें 250। ओरिजिनल जो है ना 550 और 250 ही है, लेकिन वर्तमान में उतना रखा है। एक प्रकार से कह सकते हैं कि यहाँ 55 होगा वन टेंथ और यहाँ 25 होगा राज्यसभा में। लोकसभा में 55 सदस्य होने चाहिए लोकसभा के कार्रवाई को चलाने के लिए। राज्यसभा में कम से कम तो 25 सदस्य उस पर बैठे होने चाहिए उस सदन में, ताकि राज्यसभा चल सके। तो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए ताकि वह हाउस जो है एक हाउस के तौर पर दिखे, कोई भी सभा समिति एक सभा के तौर पर दिखे जिसमें कि एक प्रकार से सभी लोगों की आकांक्षाओं को इंक्लूड किया जा रहा है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि दो चार मान लो किसी दिन दस लोगों को ही बुला लिया जाए और झटपट से झटपट से कोई कोई बिल पारित करवा दिया जाए। <laughs> मतलब अगर मेजोरिटी वाली जो पार्टी है वो बोले अरे सुबह सब दस बजे भाई मेंबर आ जाना, दस लोग ही रहेंगे, इस एक स्पीकर रहेंगे, स्पीकर बोलेंगे हाँ चलो भाई ये बिल पारित होता है, दस लोग वोट डाल देना और हो गया बिल तो भाई पार्लियामेंट के द्वारा पारित हुआ है। नहीं, कम से कम लोकसभा में पचपन और राज्यसभा में पच्चीस सदस्य होने चाहिए, तभी कोई चीज़ पर डिस्कशन हो सकता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो स्पीकर और चेयरमैन उस सदन को, उस सभा को एडजर्न कर देंगे, स्थगित कर देंगे, जब तक कि मेंबर की संख्या जो है, जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वन टेंथ, वो फुलफिल नहीं होता, तब तक जो है सभा जो है एडजर्न ही रहेगा। एक प्रकार से कह सकते हैं कि कोई भी विधायी कार्य नहीं किया जाएगा। ठीक है, no quorum no business, is that clear? Now दूसरा टर्म है lame duck session. Lame duck session से आप क्या समझते हैं? देखो, मैंने पिछले भी जब हम डिस्कस कर रहे थे, ठीक है, डिजॉल्व जब होती है लोकसभा, मतलब या तो पाँच साल के बाद या प्रियोर भी डिजॉल्व हो सकती है प्रेसिडेंट अगर चाहें तो। तो उस परिस्थिति में एक तो पुराने सभा सदन के मतलब ओल्ड मेंबर जो होते हैं, ठीक है, जो कि इस लोकसभा से हैं, और अगले लोकसभा से जब नए नए मेंबर चुनकर आते हैं और पुराने वाले को टिकट पार्टी मान लो नहीं देती है या फिर वो हार जाते हैं, तो वैसे ही लोगों को लेम डक कहा जाता है। ठीक है, और उस सेशन को देखो, इसमें पढ़ो कि last session of the existing house, जो एग्जिस्टिंग हाउस है, जैसे फॉर एग्जांपल 2014 से 2014 से 2019 तक जो भी मेंबर थे, और 2019 में जो चुनाव हुआ उसमें जो मेंबर हार गए या फिर जिसे पार्टी ने टिकट नहीं दिया, जो दोबारा जीत कर नहीं आए, ठीक है, वैसा ही member. Last session of the existing house, जो 2014 का लास्ट सेशन था, ठीक है, of Lok Sabha after new Lok Sabha has been elected, जब नए लोकसभा के मेंबर का चुनाव हो जाता है, ठीक है, those member of the existing Lok Sabha who could not get re-elected, वैसे मेंबर 2014 से 2019 के बीच जो मेंबर होते हैं जो दोबारा नहीं चुने जाते हैं, दोबारा री इलेक्शन उनका नहीं हो पाता है, ठीक है, टू द न्यू लोकसभा, नए लोकसभा में उसे जो है Lame Duck Session का नाम दिया गया है। ठीक है, क्लियर हो गया, Lame Duck Session क्लियर हो गया। तो अब हम यही दो टर्म को लेकर हम यहाँ पे आए थे, quorum और Lame Duck Session। तो पॉलिटिकल टर्म है, हालांकि इसका मतलब आप अगर कहीं भी आप पढ़ते हैं जब POLITICAL SCIENCE में, तो इसकी डेफिनेशन और इसकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ताकि आप आंसर राइटिंग में इसे लिख सकें। Is that clear? So that's all, thank you once again, have a great day.